कि हैपी रिपर्ब्लिक डेट वाल आज मैं बात करूंगा बिस्वर प्रवाय चौधरी जी के एक पेशेंट के बारे में यह पेशेंट को 2012 के अंदर डायब्टीज का पहली बार डायग्नाइज हुआ था और इनका डाय जो ब्लड शूगर लेवल है वो डाइसो तीनसो तीनस में नहीं आता था फिर इन्होंने विस्वर प्रवाय चौधरी का प्रोग्रम अटेंड किया और उसके बाद से इन्होंने इनका ब्लड शूगर जो है वो थोड़ा सा ठीक होने लगा और शुरू में इन्होंने एक दो बार चेक किया उससे सैटिस्पाइट इतना हुए कि उसके बाद देर दो साल तक इन्होंने अपना ब्लड शूगर भी चेक नहीं किया अब इन्होंने करीब सेप्टमबर दो हजार अठारा के अंदर विस्वर्वाय चोधरी जी का प्रोग्रम शुरू किया था जिसमें सुबह फूट लेते थे और दोपहर को भरपूर भोजन करते थे और रात को भी वरपूर भोजन करते थे और उन्होंने क्या चैंज किया यह सुघ उटकर तीन ग्लास पानी पीते थे और घुमने जाते थे तो ये विसुर पराए चोधरी जी के प्रोगाम के बाद में इन्होंने बंद कर दिया घुमना तो बंद ने किया पर पानी पीना बंद कर दिया दूसरा ये करीब एक लिटर रोज दूद पीते थे और विसुरु प्रहाय चौदरी के सजेशन के कॉर्डिंग इन्होंने यह भी बंद कर दिया और इसके अलावा इनका ओरॉल जो पानी का इंटेक था वो भी हाई रहता था तो एस कंपेर टू अर्लियर इंटेक वो भी इनका कम हो गया और वह अनिंटेशनली ही फूर्ट्स का इंटेक बढ़ाने के बार कम हो गया तो अब आप देखेंगे कि जो हमारे सजेशन से तो वह यह तीन क्रूशल चीज़े हैं कि जो हम खाली पेट पानी पीते हैं उसे डियाप्टीज होता है जो हम फ्लूइड और भी लेते हैं मिल्क हो गया या किसी भी और तरीके के लिक्वीड हो गया उसकी वज़े से होता ह तो मेरा मानना यह है कि इनको जो डियाप्टीज या ब्लड शूगर से अराम मिला वो इन तीन वज़ाओं से मिला है तो इसी तरीके से हम दूसरे पेशेंट्स के बारे में भी फीडबेक लेकर बातचीत करते रहेंगे और कोशिश करेंगे यह जानने कि कि वह एक्जेक्ट तो उसका कोई फायदा नहीं होता तो में चीज जो है जो ब्लड शूगर डायपटीज के पेशेंट को देखना होता है वो है कि उनका किसी भी टीटमेंट के बाद एनरजी लेवल कितना बढ़ रहा है और अगर किसी का एनरजी लेवल कम होने लगता है सुस्ती आने लगता है दो-तीन दिन से ज्यादा के लिए तो उनको का कुछ Ign work के लिए दो चार दिन के लिएएं दोबर कर दिनकी लिए चाहिए दबा लेने में कोई भी हर्जा नहीं है तो एक तियर तोरपर दो यातें दिननंके लिए हशते के लिए तरहां यहाई ने के बाद में चाहिए इस तरह के से aula लेटे यह करने हो्मार यह जयासी है और अगर एक हम उसको बंद कर देंगे अदर शूगर नहीं होती गुलुकोज नहीं होती है जब की सेल में होनी चाहिए और नहीं होनी चाहिए तो जब भी सेल में शूगर ग्लुकोस जाना शुरू हो तो अपने आप से लगाई कि आपका एसा प्रग्रम है जिसको करने में आपको किसी भी खर्चे का एक्षा करचा नियूंगा और किसी भी तरीके का दिक्कत नहीं होगी जो की बहुत इजी होना चुनकर करने के लिए तो one care for all disease जो हमारा प्रोगे में वो सबसे ज्यादा इजी है और सबसे ज्यादा एफेक्टिव है मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और इसमें आपको पेशेंट्स के बारे में फीडबेक मिलेगा धन्यावाद हलो हाफ दोश्कार दोश्कार जी बिजनोर से बोलना हूं मैं डास्टर अरुन कुमार मेरे नाम हो जी जी आपकी वीडियो देखी मैंने एक दो हैं जी तो इसके रिलेशन में ही बात करने हैं जी जी बताईए आप किस फील्ड में डॉक्टर हैं मैं आयरुवेदिक डॉक्टर हूं ब्यम्स क्यों क्यों अपना मेरी प्रैक्टिस है अपने विजनों और श्क्राशिक गाउँ हैं जी गाउँ में काम करता हूं मैं तो मुझे भी 2012 में डाइबीटीस अभीत हुई थी तो के साथ साल हो गए है ठीके जी और आप जानते हैं डॉक्टर वी में बहुत सरी दवाईयां जो मैं फॉर्भीन पहाँ सुरू ही थी वो इस टेम 2000 अंजी कर दिगी थी मेरी पिछले साल नॉम्बर पिछले साल अगस्ट से सब्सक्राइब की बात है लेकिन पर मैंने भी पर चौदरी का कारिकरम देखा एक आध मीटिंग जाइन करी उनकी और मैंने वो इनका प्लान फॉलो करना शुरू कर जाता तो यह किया था मैंने पिछले साल अक्टूबर नॉम्बर से कि दोजार में इसी दोजार में अक्टूबर नॉम्बर में तो जब से अब तक आज तक भी मैंने कोई भी अलोप्रेटिक दवाई निखाई जब से और मैं बिल्बूल फीट भी हूं मेरा वजन 20 किलो था तो वह भी 10 किलो अपने आपी रिव्यूज हो गया और मदला शरीर अब शुष्टी फुर्ती ये सब चीज बढ़ गई शरीर भी देखने में बहुत ठीक हो गया तो उससे तो मैं बूलकु सब्सक्राइब मतलब मतलब सुगार मैंने जगसे जात ही निए किसी तरह का बिल्कुल यूरेन कोई दिकत नहीं और थोड़ा बहुत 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 कितना वेज़िट वह लेता है सलाद को फूर्ट मैं लेता हूं जासे सुबह सुबह दो-तिन संपरे दो-तिन शेव और यह सब खाये तो मैं बलाकर 700 ग्राम आप्सास खाये लिटता हूं ठीक है ठीक है और और बोजन करता हूं दो प्रेर के बाद विद्फलाद मतलब सनाथ पहले और उसके बाद भोजन तो में क्या लेते हैं बोजन में तो सब कुछ ले लेते हैं जो आप चावल रोटी सब्जी सब कुछ तो थोड़ा सलाद लेते ज्यादा नहीं नहीं जादे भी कही मतलब ठीज़े उनका नुशार तो जो है वह पाइं एंड़्पास पुछ बाद फोड़ी का बोड़ी बेट का लेकिन कई लगार से सब्सक्राद को जयाता हुआ है जैसे कई बार बेलेविली हुडती है यह जो तो ता दिक्कत हो जाती है तो बुझन पुरा आज लेता हुआ है ठीक है नहीं ड़त को बीशी तरह को फूसी तर अबाई सुरूगा सुबह और सुबह कुछ और नहीं लेते हैं फूरूट के लवा ना जी कुछ और नहीं है ठीक है और आप एकदम फित है आप अच्छार फील कर रहे हैं और शूगर आप फिटी एट है कि अब कर जब आपने शुरू किया उसमें आपकी ब्लेड शूगर कितनी रहती थी उसमें डिस्टर चल लए थी काफी मतलब कभी तो 300 भी हो जाती थी और कभी मतलब 200 कभी और यह इस तरी डिस्टर्मेंट रहता था तो जब आपने बिसुरू रॉय चोदरी का प्रोगर्म श और उसके अलावा दोहार जैसे ब्लेड फिमर देते हैं यह सेजमाक और ब्लेड प्रोफाइल करा रहता था तो उसमें एक मल्कि वितामिन देते हैं बहुत महांगा वाला ऐसे मतलब कहीं सब्सक्राइब तो उस समय ठीक रह रहता था था उसमें ठीक हो रहता था तो मैंना सब्सक्राइब तो आपके ख्यालते इनका प्रोग्राम एकदम ठीक है तो मुझे उसमें एक संभावना लगी मेरे पास पेशेंट भी आते हैं तो यह प्लान अगर किसी पेशेंट को बताता था तो वह उसको फॉलो करने मैं सब्सक्राइब नहीं होंगे या हम हमारी हम इसको अफर्ड नहीं कर पाने के यह इस तरह की शिकायटे करते थे और बस तो मैंना आपका लगा तो देखा यह तो तो मुझे बड़ा पर इससे लिगा लगा कि अगर हम यह बताएं तो फिर तो उसको कुछ भी निखाना पड़ी निखानी पड़ी मैं पेशेंट को पैसी इस्तिति में यह तो बहुत ही जुकार कर रहेगा तो मैं कल सो देख रहा ह आपकी वीडियो मुझे चानल बिंक मिल गया तो मैं अचानल कि आया मेरे पास लिंक आपका तो मुझे इसमें कुछ सम्भाव ना लगी कि बाई मैं अपने साथ सा तो और वाला हो सकता है मुझे आप इसमर एड़ वाईज करिये कि मैं कैसे इसी लोगों से बताओं या पने आप और आप पहले आप करूं कैसे करूं इसको बंद कर दो भी जय रहा एक मिनट मैं एक मिनट बाあのको कॉल ओर ट्रव कॉल करता हो तो बिल्गूर्सल करां कर ली दें सेलो जादे आप हाँ तो इसमें दो ही बेसिक कंसेप्ट्स है पांच मिन mieux चलने का था और पांच मिनिल रहाई वह मैं देखा आप तो एक तो ये था और दूसरा वाला था कि खाने के साथ पानी पीना है 200 ml और उसके अलाभा हमें तीन बारी खाना खाना है दिन में तीन बारी के लावा कुछ नहीं खाना और तीन ही बारी पानी पीने तो पूरा छे दिन तो हम यही रूटीन फॉलो करेंगे खाने के साथ पानी पीने का और साथ वे दिन पानी का इंटेक बढ़ा कर डेट दो लीटर कर लेंगे इतना कोई कमफोटेबल हो जए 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 और मैं आपसे प्रजेस्ट यही करूँगा कि एक बारी इपना ब्लड प्रेशर ब्लड शूगर और ब्लड पेशर दोनों चेक करिए दूसरा क्या था कि मेरा मानना यह है कि blood sugar and blood pressure होता है वो हमारा एक body का defense system होता है तो अगर हम दवाईयों से blood pressure and blood sugar को कम करते हैं तो वो कहीने कहीं प्रॉलम शुरू कर देता है long run में जैसे मुझे कुछ लोगों का feedback आया है तो वो लोग यह बोलते हैं कि इसको करने से weakness बढ़ जाती है जै आप शायद fruits एक बार ले दे हैं सलाद के अलावा आप दो बारी खाना ठीक खा रहे हैं तो आपको इसलिए हो सकता है कि उसका safe effect नहीं हुआ हो जै जी खाना प्रहा रहा है मैं जी हां तो बेसिकली लोग क्या करते हैं कि जैसा वो बोलते हैं तो उस तरीके से fruits जादा ले लेते हैं और आपका पानी का इंटेक भी नहीं बढ़ा होगा शयद मैं पानी का इंटेक में गिया मैंने बढ़ाया और पानी वैसे कितना पीते हैं आप दिन में पानी में आप प्यास मेहसूस करते हैं अब प्यास मेहसूस करते हैं जैसे आगल कर दी है तो मैं महसूस आगल तो बिल्कुल महसूस नहीं हो रही गर्मियों में मैं तो महसूस सुथी है ठोड़ी दिन में मालब पानी पी लेतने हैं तो जानके पी लेतने कहीं बार कि जसे कोई और पी रहा कोई गैस्ता या पी रहा मैं पी रहता हूं वैसे तो कहीं बार पी रहतने हो में जूरू नीटर पानी तो गर्मियों जब आपको डियापटीज हुआ तो उसमें आप कोई सुबह उठकर पानी पीते थे खाली पेट आप हाँ पीता हाँ मौर्निंग वाग में जाता था था मौर्निंग वाग से पहले पानी पीने का करम था मेरा लेकिन जब से फ्रूट वाला सिस्टम शुरू किया ना उस टाइम पानी का कम होगी अपने अभी और आप पहले कितना पानी पीते से सुबह मौर्निंग वाग में कम सखम दो तीन गिलास तो पी लेता था सुबह उठकर और ये कितने साल तक चला आपका कि में वे वह चरू घट चला मेरा कहीं था सब घरे अजुश कर रहा था आए जब सरफ फैनर में पहली बार आपको डायपटीज का पता चला तो 2012 से कितने साल पहले कर ते उससे पाह न कोरी मैं मुस्म रेगुलर ने कर रहा था कुछ नहीं मैं जो पानी सुपे उटकर तीन ग्लास पीने वारा पानी पिया एक दो ग्लास वाकिंग में चले गाए यह तो मैं कर जाता दोजार बारा में भी कर रहे थे जी जी उस समय चानक मुझे बहुत जादा प्यास लगी बहुत जादा पेसाब आया तब पता लगा कि कुछ बढ़ी हुए दोस्तों कुछ आई थी उसना मेरी खाने के बाद दोस्तों स्टी के असपाफ दिखिए मेरा मानना यह है कि जो हम पानी पीते हैं खाली पेथ और जब हमारा फ्लूइड इंटेक जादा होता है और एक्टिविटी लेवल कम होता है तो उसकी वज़े से हमें पानी कैसे कम हुआ कितना हुआ उसका आइडिया नहीं है अगर आप इसको थ्यान से अनलाइज करेंगी ना तो इसका लिंक कहीं ना कहीं आपके टोडल फ्लूइड इंटेक से आजाएगा आप 2012 में कितना चाय और लेते थे चाय और दूद्ध हाँ उसमत चाय दूद्ध य जो आपका कारन था ना डाइबटीस का जी वह यही कारण थे और आपने फूट की डाइट चालू करने के बाद जो कारण थे डाइबटीस के रियल वह आपने बंद कर दिये जी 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 तो मोस्त लाइकली आपका जो ठीक हुआ वह इस फूट्स की वाज़ेसे नहीं उसकी हमाद मज़ा कोई भी नहीं हो लेंगिन वो चीज़े छुटी है और जहां तक आपके प्यास की बात है न तो डायबोटीस में सबसे में इस की प्यास इस अच्छा अच्छा प्रैसे हो जाने कि अच्छा अच्छा है अब मैं यह दिरामत हुआँ अब मान जब दवाईयां पे लिक्ता ही नहीं और फूर्स में लेगाता अब सुबर कहना निकाता तो जबहता आपके आप तीन बार खाना कहना है जूरुरी है कि आप जड़र है तीन फार खाना है नहीं अगर आप लगता है कि आपको वेट और क 72 kg है, तो अगर आप तीन बारी खाना खाते हैं, तो कोई समस्या नहीं है, पर अगर आप कहते हैं कि आप दो बारी खाना चाहते हैं, और एक बारी खाना चाहते हैं, उसमें भी समस्या नहीं है, पर फूट्स में फाइबर जादा होता है, और जब आपकी एक्टिविटी है और आपका ओयल कंजम्शन भी ठीक है फेट वगरा मुलतेल वगरा भी ठीक लेते हैं हाई ने प्रेम तो जो जो बंप कर रखी लेकिन कहीं कभी चैसा पार्टी वारा में पूड़ी बनी है या कोई जो ओयली चीजिए है खालिक पहीं हो तो राप देशी की वगरा यह दिल थोड़ा बत तो यूज करते है रेगुलर या वह भी कम किया हूए अपने बहुत है तो उसमें इस्तेमाल होता है इतना हो और और कभी कवाद कि हमालों के एक बार या दो बार कभी कवाद पूड़ी वगरा इस्टेशिए तो ले लिगते हैं हाँ तो बेसिकली क्या होता है कि हमें हर चीज्च थोड़ा लिना होता है यह जो लोग बीमार पड़ते हैं उनका कारण क्या होता है कि वो एक पटिकलर डाइ kwalow करने लगते है ऊप्टिकलर रभम करना है तो यह जो करना ही नहीं होता और जो लोग तो बहुत ठिकली जैसे मेरे पास कुछ लोगों की कॉल्स है जैसे एक कुछ 70-year-old किसी ने किया तो उन्होंने बोला कि विसुरू प्रवाई चोदरी का प्रोग्राम शुरू करने के बाद थोड़े दिन तो ठीक लगा पर उसके बाद में वो छे महीने तक उनका बढ़ गया इतना बढ़ गया है कि चेविने तक बैट पर रहे है जी फिर एक सबसे इंपॉर्ट जो इंटरस्टिंग केस था ना वह एक दस साल के बच्चे का था तो उसके पिताजी फोन करते थे उन्होंने का कि जब हमने बिसुरू प्रवाई चोदरी का प्रोग्राम चालो किया सला यूनिट होता था दिन का तो हफते के बाद वो बोलते कि उनका इंसुलीन बंद हो गया बच्चे का और ब्लड शूगर नॉमल आ गया तो उसके बाद उन्होंने क्या करना शू कर दिया कि अच्छा सब्सक्राइब के बाद में जो ब्लड शूगर नॉमल हो गया था वो फिर दुबारा से बढ़ने लगया तो जब वो बढ़ने लगा तो उन्होंने इंसुलीन फिर दुबारा चालू करी तो दुबारा जब चालू करी तो सोला यूनिट के बाद भी धाईशों के नीचे नहीं आ रहा था सो मैंने उसको इनलाइज इसते के से किया था कि जब आप फ्रूट का इंटेक बढ़ाते हैं तो फाइबर इंटेक भी बढ़ जाता है और वो फाइबर इंटेक बढ़ने की वज़ए से क्या होता है कि अचा फिर आपका और दसाल के बच्चे का फूट इंटेक में भी उसको इत्मानी जित्ते हैं बोडी वेट के साफ ही देते हैं यह भी वन परसान देते हैं बोडी का बोडी वेट का उसका चालिस के करीब था तो 400 ग्राम तो हो जाएगा तो अब बच्चे को इश्यूस नहीं होते हैं अगर वो 400 ग्राम फूट डेली लेता है और साथ में प पानी का इंटेक कम किया पर वो कुछ लोगों का होता ना की पानी का इंटेक कम भी करते हे तो भी उनको बहुत डर लगता है तो उनके यह वर यह हूणा की नीच्चे जाए नहीं पारे ते जबकि बच्चा जितना छोटा होता है पानी का इंटेक उतना कम होना चाहिए यंग एज में 20-22 में तो पानी का इंटेक थोड़ा सा जादा भी चल जाता है पर दस साल के बच्चे के लिए मेरे कहल से दिन का आधा लिटर भी बहुत जादा है फिर बच्चों का दूद है फ़ल फ्रूट हो गया बाकी सब शीज हो गई तो जैसे आप बता रहे हैं कि सर्थी में आपको प्यास नी लगती है जैसे दूसरा चीज यह था कि जैसे ही आप इस सिस्टम पर आते हैं कि जब आप खाने के साथ पानी पीनी लगते हैं अब किसी नॉमल आदमी को जिसको कोई और तकलीफ हो ना जैसे गुट्नों का दर्द हो यह उस तरी की का हो अब उसको पुट्नों अधार जी मेरी माता जी है मतलब उनकी उमर तो इस्टम फटर का अफ़ाग है लेकिन गुट्नों का बहुत बढ़ी पानी पीने तो उनका पानी का इंटेक कम करके आप खाने के साथ पानी इंटेक 200 ml करके पूरे दिन में 600 ml रखिए और बाकी सब लिक्विट्स बंद कर दीजे और उनको वाक एंडेस थोड़ा सा जितना कर सकते हो तरह करेए घर में तो तीन-चार महीने लगेंगे गुट्टें के दर्द ठीक हो जाएंगे और सबसे में चीज क्या होती है जब आप यह सिस्टम चालू करते ना तो स्लाइवा बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है प्यास लगनी बंद हो जाती है सबसे में चीज तो यह है हलो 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 हाजर वो स्टैंप साइब में नैटवर्क में नहीं था पोन कर लि जासे मतलब यह थिरेपी है तो जैसे मैं मान दब मेरे सामने सर्फ से और यह है कि मतलब जैसे मैं उस चीज जो लोगों तक पहुंता आप जो मैं तो इसको अफोर्ड कर रहा हूं फूर्ट सब्सक्राइब हो जो बहुत जो लोग जाता लोग इस तरह के हैं जो जो इसी बा मैं आपको कुछ कस्टमर्स का जो फीडवेक और जो एक्सपीरियंस है वो बतायता हूं एक पेशेंट है उनको एसाइटर्स का प्रॉलम था जलोदर और किड्नी का जो क्रिटिना ही था 1.7 था हार्ट का जो एक पफरमेंस होता है यह पोलते है शाद उसको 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 30 पस तो यह प्रॉलम के चलते हुए जब चलते थे उनको सांस फूलता था अच्छरी और मेडिसिन उनकी चल रही थी 13 दिसंबर की बात है 13 दिसंबर को सारी मेडिसिन बंग करा दी अच्छल और यही प्रोगाम उनको करने के लिए बोला कि सुबह उटकर एक घंटा वाकन डेस्ट और रात को सोने से पहले एक गंटा वाकन डेस्ट और वारे जालो तो इसके साथ में पानी का वालब खाने के साथ तीन बारी खाना खाना है और तीन बारे पानी पिना है तो 28 तारीक तक वो ठीक होगे जो इनका सास खूलता था वो दो दिन में बंद हो गया और जो वो डाइटोर वगरा लेकर पिशाब बून का इंक्रीज नहीं होता था वो उनका पिशाब आना शुड़ हो गया डंक से उन्होंने करीब मेरी कहल से इस महीने चेक कराया अपना किड्नी वगरा था तो उनका क्रिटिना जो था 1.7 था वो 1.1 पर आ गया और उनका जो एसाइटस था वो बिल्कुल खतम हो गया जो पैर में मुव में और पेट में स्वेलिंग थी वो सब खतम हो गई इस बीच में जब उन्होंने शुरू किया था तो उन्होंने चार दिन के बाद में एक डाइटोर टेड लिया था एक टेबरेट शिरफ और उसके पिक्निक बगएरा पर चले और किए बार तो उन्होंने पर ऋन्हों बचे अने के कटरने बाहते और ने सबूझी तो बेसिकलिए अठाइस तरीका पंदा दिन क्या तो फॉलो नहीं कर पाए तो ये एक तो ये एक्स्पेरिमेंट हो गया एसाइटर्स के जलोदर का एक और पेशेंट थे 68 एर उल्ड इनकी उमर तो करीब थी मेरे काल सी 20 साल दूस्वे पेशेंट 68 एर उल्ड थे उनका उन्होंने ये सिस्टम फॉलो किया था तो एक महीने में उनका एसेटर्स कटब हो गया था पूरा आज इस बात को देड़ साल हो गया देड़ साल से उनका एसेटर्स के प्रॉल्डम बिल्कुल भी नहीं आए दुबारा तीन महीने तक उनको डाइजेशन वेरा का इशू रहा था तीन महीने में वे ठीक हो गया एक पेशेंट है जिसको नो साल से डायलेसिस चल रहा है तो उनका पानी का चाय का सब मिलाकर इंटेक करीब 1.2 लीटर हो जाता था दिन का तो उसके बाद उनको 500 ml करीब ब्रेसिक करके खाने के साथ पीरा करके बोला तो दो दिन के अंदर उनका यह हाल हुआ कि उनको जो सोते थे तो तकीये पर स्लाइवा निकल रहा शूरू हो गया और उनको प्यास लगनी बंद हो गई जो यंग लोग है उनको एक दिन में प्य साइज करता है तो इसको प्यास लगती है अगर आदे घंटे बाद तो वो चार घंटे भी खेलेगा तो इसको प्यास नहीं लगेगी इसका बेसिक फंडामेंटल यह होता है कि जब आप खाने के साथ पानी पीते हैं और बाकी पानी बंद कर देते हैं तो आपका ब्लड बढ़ जाता है ब्लड की वल्यूम बढ़ जाती है ब्लड सर्कुलेशन इंप्रूब हो जाता है तो किसी को एसाइटर्स की प्रॉडम हो किसी को हार्ट की प्रॉडम हो तो यह सिस्टम चालू करते ही उनकी सारी प्रॉडम्स खतम हो जाती है अब बात आती है ब्लड शुगर की और ब्लड पेशर की और हार्ट के पल्स रेट की यह तीनों के तीनों मेकेनिजम जो होते हैं वो यह एंशोर करने के लिए होते हैं कि हमारे शरीर में जो energy बन रही है वो हमारे vital organs के लिए जैसे heart है, brain है kidney है, liver है और जितने भी life की processes होती है उसके लिए कम नहीं पड़ रही तो अगर आपके किसी के heart को मान दीजे 500 calories रोज की चाहिए उसको 300 मिलने लगेगी तो दिक्कत आएगी उसके शरीर में पानी भरने लगेगा तो क्या होता है कि वो फिर शरीर क्या करेगा उसको adjustment करेगा उसका blood sugar बढ़ा देगा या उसका blood pressure बढ़ा देगा या उसका pulse rate बढ़ा देगा क्योंकि जो हमारी energy बनती है उस cells में जाकर बनती है और जितनी भी दबा होती है जैसे metformin होगया है कोई भी दबा लेंगे तो वो blood की glucose तो कम कर देती है पर cell की नहीं बढ़ा पाती तो उससे क्या होता है हमारा water weight बढ़ता रहता है हमारा weight बढ़ता रहता है और हमारी कमजोरी भी बढ़ती रहती है muscles भी गतम होते रहते हैं तो यह वाला system चालू करने के भाद जैसे कुछ लोगों ने जिन्हों ने विस्वरू प्राइचोदरी का अच्छे से program फॉलो किया तो उनका दो साल के बाद कहना था कि वो खड़े भी होते हैं तो उनको लगता है गिर पुड़ेंगे उनकी weakness बहुत बढ़ गई क्योंकि उनका carbohydrate और fruits का इंटेक जादा हो गया fiber का इंटेक जादा हो गया विसुरूप जी कहते हैं कि हम 10-12 सालों से इसे program कर रहा है और हमारी आप तक एक भी complaint नहीं है कि तरही तो जूपाते होंगे चीज़ को चुपाते होंगे सबसे पहली 2-3 चीज़े समझिए एक उन्होंने प्रोग्रम किया था 2016-11 नमबर को CD4 औरिटोरियम में दिली में जब उन्होंने अपना blood sugar random लिया तो 160 था तो इसका मलब खोदी डाइबटिक हैं बाकी कि तो कहानी छोड़ दीजे वो दाइसोंता कमको डाइबटिक मानते ही नहीं वो नहीं मानते हैं उनके ना मानने से क्या होता है देखिए दो चीजे दो चीजे होती है एक है कि आपका ढईसों तक blood sugar है तो डाइसों के blood sugar से आपको कोई problem नहीं होगी तो आपको sugar intake यह अब यह कह सकते नहीं यह नहीं कि अब यह कह सकते हैं कि उस समय आपको दबाह लेने की जोत नहीं है परंतु जिसका भी blood sugar 100 से उपर है वो डाइबटिक है क्योंकि उसका control शरी से खतम होता जा रहा है अब मैं हूँ मैं 57 years की age है आप मुझे आदा किलो मिठाई देदो उसके बाद blood sugar चेक कर लो एक गंटे बा आप चाहें जितना मर्जी नमा किला दो मुझे मेरा blood pressure कभी 120-130 से उपर नहीं जाएगा तो बेसिकली जो अच्छा दूसरी चीज उन्होंने एक fraud किया ठीक है पब्लीकली उन्होंने सब के सामें खुले हम fraud किया और उसको बताने के बार जूद वो उसको एडमिट करके जी नहीं है जब उन्होंने 160 blood sugar उनका आया तो उन्होंने वो सीरींज से blood लिया था अपने आम से जो होता है जहां से लेते हैं उपर से blood जहां से लेते हैं वहां से blood लेने के लाद एक drop डाल दी उन्होंने एक slide पर और उसके अंदर fructose add कर दिया अब क्या होगा कि अगर मार लीजे आपने 1 ml blood लिया और उसमें 10 gram fructose add कर दिया तो क्या हो गया आपका जो blood sample है उसका size कितना हो गया 1 ml की जगे वो 1.5 ml हो गया अब आपका blood sugar पहले था 160 अब blood sugar level आपका 160 ही रहा तो आप पहले कैसे calculate कर रहे थे 160 बटा 1 क्योंकि नीचे का ज आपका पहले 1 ml था ना blood तो आपने 160 बटा 1 कर दिया तो 160 ही रहा अब आपका जो blood volume है वो बढ़ गया वो 1 ml की जगे 1.5 ml हो गया क्योंकि आपने 5 gram उसमें 0.5 gram आदा ग्राम उसमें वो डाल दिया fructose तो अब आप डिवाइड करेंगे 160 divided by 1.5 1.5 तो वो 108 आगया उनका अब उन्होंने public को बोल दिया कि क्योंकि जो glucose meter होता है वो सिर्फ glucose चेक करता है वो fructose को एड नहीं चेक नहीं करता अब उसके बाद उन्होंने उसमें glucose मिला दी तो 600 पहुँच गी अब जो glucose 100 थी उसके अंदर आप 2000 यूनिट्स के बराबर की glucose मिला दोगे तो वो शूटर परेगा ही करेगा अब इस experiment से उन्होंने public को बेवकूब बनाया कि fruit खाने से कम होती है मैं अब दूसरा example लेता हूँ मेरी मदर की उमर थी 80 साल असी साल ने उसमें महान ली जे 75 साल थी तो उनको पिछले 40 साल से इंसुलीन ले रहे थे और दबा लेते थे बलब दिन की कम से कम 20 से ओपर टेबलेट होती थी उनकी इंसुलीन 54 यूनिट तीन बारी लगता था दिन में उसके बाद जूद उनकी प्रट शूगर साड़े 300 साड़े 400 से नीचे नहीं आती थी हर तीस प्लेन वाइट शूगर ठीक है ना तो उसमें जो बोलते हैं कि सलफर होता है वगरा करके यह लेना चीए गुल लेना चीए वो सब नहीं सिंपल से सिंपल जो प्लेन शूगर होती है चार महीने के अंदर उनकी इंसुलीन बंद दबाईया बंद और बलड शूगर जो पहले पहले लगती है क्योंकि उसके शिर्यादी हो चुका था उस चीज का अब जो चीनी के बारे में इतना कुछ बोला जाता है अब आप यह देखिए कि चीनी है क्या चीनी शूगर से शूगर केन से बनती है शूगर केन क्या है फ्रूट है वो भी इस से किसे आपका आम है उस स जतना फ्रक्तोस और जतना गुलुकोज हम में होता है या सेब में होता है उतना ही गन्य में होता है गन्य का जो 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 ग्लाइसेमिक इंडेक्स होता है वो 60 होता है जो आपकी वाइट ब्रेट होती न उसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स 72 होता है तो जो आपकी तो आपको यह पता चलेगा, जो लोग बिल्कुल भी शुगर निगाते, उनको diabetes होती है, और जो लोग बहुत ज़्यादा शुगर खाते हैं, और साथ मेए कोल्डिंग्स लेते हैं, या फानी पीते हैं, उनको होती है, तो आपको पता लगेगा कि जो भी जड़ा है बीमारी की वो पानी ही है दिखें अब कॉस्टी पेशन के पेशन्स को ले लो अब मैं आपको पेशन्स की स्टोरी बताता हूँ जो आपको बिल्कुल तरीके से वो कर देगा कर देगा एक लेडी थी, उनका फोन आया, 40 साल की उमर की ठीक सकए, उनको 15 साल की उमर से PCOS था 15 साल की उमर से उनको आपको ऐसे डिटी थी और आज की डेट में उनको आपको एसी डिटी बहुत सीवेर थी और 3-4 महीने पहले, उनके पीडेट बंद हो गया तो अब उनसे बात हुई 20 दिसंबर को पिछले मेने तो उनको बताया कि इस तर किसे फॉलो करें और मैंने अपना कोरा वगरा पर आंसर पर लिखा है किसी का मेनुबर्स कभी भी बंदुआ हो पंदा दिन में चालू हो जाएगा और किसी के पीरेट जितने मर्जी एरेगुलर हो पंदा दिन के अंदर उसके पीरेट एगनम 28 देज होंगे वो 27 या 29 नहीं होगे कभी और 6 गंडे से उपर का फरक नहीं होगा तो उसके बाद उन्होंने चालू किया पर एक पुरानी चीज होती है ना कि आपके दिमाग में बैठा हुए पानी नहीं पिएंगे तो तो वो घवराते गवराते में 600 मेल बोला था कभी 1200 पी रहे थे कभी दो लिटर पी रहे थे तो फिर मैंने 28 तरीक के आसवास उनको मेसेज भेज़ा कि बर आपको जिस समय पीरड चलू करने हो उसके 48 गंडे पहले मेरे कैपर बता दो तो उनका message मेरे को मिला 2 January को उन्होंने बोला कि 6 तरीक को पीरिड चालो करने है तो उनको program बताया तो उन्होंने वो program 4 तरीक को किया और 6 तरीक को 1 और 2 बज़े के बीच मेरे message आगया कि पीरिड चालो होगे उससे आपको idea लगे हैं कि इसकी precision कितना है आप किसी भी एज ग्रूप की किसी भी लेडी के ऊपर ट्राई करें अब मैं दूसरा बताता हूं एक्जामपल बंग्रादेश की एक लेडी थी 25 साल की उमर की तो उनको वेजाइना में ड्राइनेस थी अच्छा उनको बोला कि आप पानी का इंटेक 600 ml कर दो और 600 ml के बाद व किसी को एक्जीमा हो आप 36 गंदे के लिए पानी बंग करवा दीजे बिल्कुल जीरो करवा पहले तो एक्जीमा वाले पेशेंट से बात करके देखिए जितने भी एक्जीमा के पेशेंट होंगे उनका तीन लीटर से ज्यादा का पानी का इंटेक होगा फ्लूइड इंटे और इसकी सबसे बड़ी बात है इसकी एकुरेसी आप अगर इसको सो लोग ओपर करेंगे ना आप उसको अल्मोस चार घंटे का टाइम बता सकते हैं इस चार घंटे में तुम ठीक हो जाओगे आप इसको एक इसमें एक और प्रोगेम होता है कि आप पूरा दिन कुछ भी खाये और पिए नहीं अगर आपका शूगर तस साल से बड़ा हुआ है तो इसका मतनल कि अपके शएर के अनदर जितने सेल्स ने जितने शिवल्डं में उसकी गुल्कॉस कम हुगई कि अधि अधिकि पेड़ने का एग रहिया है जो कि अल्ग अधैर्व ब्लट से उकड़ा जाता है जब तक आपके ब्लड का गुलुकोज नहीं बढ़ेगा तो सेल में कैसे जाएगा? तो सर जाएगा आपने बढ़ेगा तो यह वैसे तो कोई भी कर सकता है जैसे मानेजे जोगर का परिषन्ट रख कर तो भी सकता है फास्टिंग जगा बिलकुल बिलकुल पर ज्यादा नहीं करना इसको क्योंकि इसका बेसिक फंडामेंटल क्या होता है कि जब आप पांच जो नमबर है ये वट्षेपर है आप यहाँ आप सकता है मैं आपको एक लिंक भेजता हूं वीडियो का 27 मिनट का वीडियो है वो हमारे शिरीक का जो बेसिक फंक्शनिंग है उसको क्लियर करता है और उसको क्लियर करने के बाद जो उस सिस्टम को फॉलो करेगा उसको कोई बीमारी नहीं होगी कभी भी उसको कोई operation नहीं कराना पड़ेगा और यह मेरे को जो मैं इसको मानके जलता हूं इसको age reversal system मानके जलता हूं क्योंकि किसी को PCSO किसी अप्रियेट कुछ भी हो वो इतना accurately और precisely ठीक करता है उसको जिसका कोई मुकाबला नहीं है पूरा medical science के सम है तो यह तो अपर एक और पूस्टन जैसे हाइटेसन डिएटेसन वाला system है तो जैसे आपने लिखा आपने ब्लॉग में लिखा वा था कि पहरे दिन जो है आफकर टू आवर जो है बन ग्लास पानी आज विंटर कैसे हैं और समर में एक ग्लास पानी तो यहां सी शुरू क रहेंगी खाने के साथ पानी पीना शुकर दें बाकी बंद कर दें उससे क्या होता है और नॉर्मल परसन के लिए भी क्या है कि अगर मान लीजे कोई दो लिटर पानी पी रहा उसको कोई समस्या नहीं है तो उसके बावजूद भी बंद करेगी उसको प्यास लगेगी बार बार पर परशानी होगी तो अगर कौई क्ला के साथ पानी पीना शुकर देगा तो उसकी प्यास की समस्या खताम होगी फिर उसको कोई कोई effort नहीं करना पड़ेगा पानी छोड़ने के लिए वो अपने आपसे हो जागा जागा जो फिर उसको फॉलो करने शुरू आप उसको शुरू करते ही उनके प्यास कतम हो जाती है तो मुझकिल से जो नॉमल आदमी है उसका 24 गंटे से पहले उसकी प्यास कतम हो जाती है उस सबसे वड़ी है जो ओरवेट लोग है जड़े सिद्धे खाना खाले उसके बाद सिद्धा खाले और जो स्नेक्स वगड़ा की आदत होती है वो बंद कलते है उसको कुछ मुट असब बंद कर रखा है उसको मॉर्णिंग में जब खाना मानी जिन फेर बारा बज़े करीब ह तो तब तक कोई दिक्कत नहीं नहीं कोई जड़ूत नहीं कोई जड़ूत नहीं कोई जड़ूत नहीं कोई जड़ूत नहीं है फ्रूट खाने की फ्रूट सवाद सवाद वगरा के लिए होता है यहां हटे में एक दिन खालें दो दिन खालें बस उसके लिए पर जो ठीक जरूत नहीं के लिए उसी जरूत नहीं है अच्छा ना तेल से गभराने की जरूत है किसी चीज से गभराने की जो मर्जी जितना वर्जी खाओ अच्छा मैंने बताया था कि मैं प्रक्षिनर हो और मेरे पास लोग बागाते रहते हैं तो मैं उनको थोड़ा मैं आपसे मतलब और बीपली जान करें चाहूंगा इस चीज में तो मेरे यूट्यूब वीडियो में जितने भी लोग है उनकी वीडियो रिकॉर्ड उसकी आडि अब मेरा प्रोग्रम यह है कि हम इसकी सेंट्रलाइज मार्केटिंग करें इंटरनेट के उपर और आपके एरिया का जो पिन कोड़ है आपका जो सिटी है उस सिटी के लोगों को कोई भी इंटरनेट के उपर ढूंडेगा तो आपका नमबर मिल जाएगा उसको और आपके और आप उसको इसी तरीके से एडवाइज कर दीजिए फोन के उपर ही और उसको पांसो रुपे चार्ज कर लीजिए तो हमारा टार्गेट यह था कि जो भी मरी इंटरनेट पर ढूंडने की कोशिश करते हैं उनको आपका नमबर मिल जाए और वन टाइम चार्ज आप पांसो रुपे ले ले जो कि एक महीने तक वैलिड रहे हैं तो वो आपसे फोन पर सला ले लिया करेंगे और फोन पर सला लेने के 500 रुपीज चार्ज करेंगे हमारी कोशिश यह होगी कि आपको दिनके 80-80 कॉल्स आजाएं इस तरह किसे तो वो रेगुलर इंकम करीब 1.5 लाग रुपे से उबर महीने का टागेट है उसको हम प्रोग्रम को शुरू करेंगे एक दो महीने में अभी लोगों को कर उसमें आपको कॉल जानेश हो जाएंगी तो अब जैसे मेरा है मेरा मैं आपको बता जाता हूं मेरा क्रेडिबिलिटी क्या है मैं कोरा के ऊपर आंसर लिखता हूं हेल्ट से रिलेटिड मेरे पार स्टालाख व्यूज हैं परमंत के उसके अलावा में यूट्यूब के यूट्यूब हो गया कोरा में सबसे बड़ी खासियत क्या है कि 15 बीमारियों में मैं दुनिया के टॉप टेन राइटर्स में आता हूं और अगर आप टेक्निकली बात करें तो दुनिया में डाइबटीज और ब्लेट पेशर का कोई एक्स्पेशन नहीं है मेरे इसका छोड़कर और अभी मेरे पास दो पेशेंट है अगर डालेटीज तरह हो जाता है तो बहुत अच्छी चीज़ हो जाएगी और हेल्टी भी ह अगर दुनिया में इतने लोग हैं कि अगर हम हाज की डेट में 10,000 लोग भी लोगों को बताना शू करते ना तो अगले 10 साल तक तो लोगों को कमी नहीं होगी वे लाइन लगा के लोगा के लोगाएंगी तो ठीक असर मैं आप से जो जबार हूँगा और मैं बास भी करता आना बनेका हूँगा है कि ध्यक्हास पाध्ग आ जाप हाज।